नमस्कार मीत्रू स्वागच्छे आपने यूटूब च्यां रसलेंग्वेद लेव मा तो मीत्रू आजना वीडियो मा अपने डिसकस करवाना छिए कि जे ओनलाइन एक्जाम लेवानी छे बराबर एचेंजु द्वारा तो जे स्टडी पॉइंट जे एमसे क्यूज आपे छे बराबर तो आपेच तो छे हैं पन स्विड़ने आपरे नहीं और तो आजना वीडियो में अपने डिसकस करवाना छिए कि लॉट्वाबर तो आपने लॉंग प्रिशन जो आना छिए जो अधारे गुजाते ट्रांसलेट ना था तो माफ कर जू पर आपने प्रयास कर इशू बरबर तो वीडियो शरू करता पहला हूं तो में नेमर बिनांति कर दो जो चलनल मा नवा हो तो चलनल ने सब्सक्राइब कर देजू तेनी बाजू में एक बेल आइकन आप से बेल साथी प्राता में जोईशक्ष अमारो वीडियो बरबर तो आपना वीडियो सटार्ट करिये तुमित्रों इंट्रोडक्शन छे लिट्रेचर अड बायो ग्राफि बरबर तो आपने जोईए फर्स्ट एंट्रो वेन स्टड़िंग लिट्राचर when studying literature, biography and its relationship to literature is often a subject of literary criticism and is treated in several different forms. Two scholarly approaches use biography or biographical approaches to the past as a tool for interpreting literature and literary biography and biographical criticism. Biography is an old literary form. तो नोदवाद जोएचे के क्या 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 कापणे पॉइंट्स करिये तिया तैमें नोदतार है जो करन के प्रश्ण पूर्शी जा काई के हूँ इस ओल्ड लिटरी फॉर्म तो Biography is an old literary form. चुचे, biography ए सवती जुना मा जुनू फॉर्म चे प्रकार चे. Next, for the literary study, the personality and the life of the writer are most important because he is the creator of a work of art. Biography through light on the real production of his poetry, it shows the internal and external development of poetry. Next, जो ये, हावे एनो meaning जी जी, biography नो meaning शुचे थाए छे, बराबर according to Oxford dictionary, Oxford dictionary एउ कहे छे कि biography is the history of the lives of individual men as a branch of literature. Biography is the history of the lives of individual men as a branch of literature. Next, John Dryden, first time used the word and we find as John Dryden प्रतमवर, डिफाइन आपे छे कि व्याख्या आपे छे, बराबर. Biography is the history of particular men's lives, इटले. Biography is the history of particular men's lives, इटले. Biography ए चोक्यस व्यक्ते ना जीवन जीवा माटे नू इतिहास छे. Biography बराबर. Next, Author and Biography. आपे प्रतम जीवा इंट्रदक्शन, प्रतम जीवा आपने इंट्रदक्शन, प्स्या जीवा मेनिग ओफ बिइन जीवा में जीवा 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 ूजीए, छोल चुझा तियो से साउमत soldiers on the ground of the light, it is throughs on the life of the author. The interest of biography is reflected in the personality of the author and his books. But this does not mean that the personality can be ruled out in literature we know that behind the works of Dante or Stolstoy there is a person behind the work different sorry work different writing of the same person would have a family resemblance for example Milton's work have Milton equality but his quality can be derived from the work of Milton and not from his life it's like we've won't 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 अपर लगतो है डाख्ला तरीके मारका का मामं घम्मेता उपर लखू तो यह बायुग्राफिए के श्रका है बनारबन नेक्स्ट जो इसे टू ताइप्स ओपोईट्स तू ताइप्स ओफ पोईट्स प्रतम जो फरीथों पोंट्स याद कराओं इंट्रोच्छन मिनिंग अफ बायोग्राफी ओथर और बायोग्राफी अब जो इस फ़र्थ मां टू ताइप्स ओफ पुएट्स मित्रो जो तमें वद्धा अंदर वद्धार याद्न राखे चाको तो तमें पॉइंट्स नोजिता रहे जो लस्त माँ अपने फरीति काई रहे शुपाइश पइंट्व बन अट्यारे पन दनूज्टा रहे जो ने लिए वी टोकिंग अबोग्डाथी और लिटर्चर जुट बाले कुटिम कैजिक्रा था लिए रिट्टर्ट्ट मुस्त वाज़ क मैं अब्यादित भर या रस्ट कापबिलती हैंस तुट अब्दिर ए वर्ट, आ प्लिएर शेग ए विस concrete personality the subjective way aims at displaying his personality wants to confess to express himself इतले जारे आपने बायोग्राफिनी बात करिये ची ये सही तेमा बायोग्राफिनी बात करिये ची तेरे मुख्ये बे प्रकालने एप्रोच इस होई ची होई चे अब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव एमा सब्जेक्टिव पोईट्स जिवा के जोन केट्स थॉमस एलिएट स्टेशिस पोईट नेगेटिक अबलिटी ही उपने इस तुद वर्ल्ड एलिकें कोई पन सब्जेक्ट पोईट सब्जेक्टिव पोईट पोतानी जातन ने क्यारे दर्शाब तो नथी पट पोता ने के भी रिते एक्सप्रेस लेके के भी रिते एक्सप्रेस करू लेके विसलेशन करू कोई पन व्यक्तिना जीवन ने ते बतावे छे next we know the objective literature for long the objective poets do not allow the personal feeling in their works इले कोई पन objective poet पोता ने परसनल लेके व्यक्ति गत लागनियों ने पोता ना वर्कमा क्यारे शामिल करी शक्तो नथी in such works the personal expression is very weak but the aesthetic value may be great the renan-sa sonet elizabethan drama naturalistic novels most folk poetry may be such examples with the subjective poet the distinction between a personal statement and the use of motif in a work of art should not be withdrawn a work of a work of art form a unity differently it is done quite differently in relationship the relation to relationship reality than a book of memories a diary or a letter according to breeds according to brands macbeth is uninteresting because shakespeare personality is not found in it early quick one like a poet boy they both on a given wish a personal acting good feelings carry a new baby a pen tema right like a lucky job to know the queen night given up or lucky shakit upon what an a week three given at the what a what a not given week you see if you can carry my graph in my lucky job to not think huh mother photo by a guy who is too weak to put on a personal given it like a week three given me she left a check it upon by a graph in a carry like shak to nothing TV the example a picture एक मेशेक्रेट ये अनिशन्श कि लेके इंट्रेस्न लेके वरस्त पड़े तेव नथी फन शेक्स्फियर पुता नी जात ने टेमा शामीर करी नथी बरब next day biography has no critical value biography has no critical value biography has no critical value although lots of approach biography can assist it has no cultural no biographical evidence can change of influence critical evolution the sincerity in his life may not have come out in literature among in one life thought suffered terribly can make such a work as he might have suffered the existing work and the real experiences are different next day clearly views on biography clearly says that history is a sense of the countless biography Sahitya E Kathani countless scenes chamber in Carlyle's point of view biography is an ancient literary genre it is logically the part of historiography in a biographer's view the poet is simply another man whose moral and whose moral and intellectual development and emotional life can be recontracted the problems of a biographer are simply those of historian he has to interpret his documents and accounts by witness actual writing of biography he encounters the problem of chronological presentation and frankness after next day conclusion challenge the poet's work may be mask but it may reflect his own experience the poet it may reflect his own experience कवरच कवरच एक्सपेस करचे अंदर नी वस्तु क्यारे रिफ्लेक्ट एलेके एक्सपेस करतो नथी इस उन लेक्यारन के ते पोतानो जिवन होई छे दे बियोग्राफिकल प्रेमवर्क वहाँ अस इन श्टरिंग डेबलोपमेट उन वहाँ शेड़ शेड़ी शे मैंट wholly okay मुसक्ट यारच आ वहाँ तोस्ट्म टिवcolंड बियुअन 갑ॉच फ्युच इस उन द्विद्ट गुम्यक प्रूश् Аरण क सविजक्ट क्युच हूच बियुच प्राण के प्राण के बाद आन हो एकट सब्सक्राइब करें देजू करने के आप रखाना अथवा एतन जुने लगता दरेक वीडियो आ यूटुब चैनल मा अप्लोड करवा मा आवे छे तो आवा वीडियो दरोज जवा माटे हमना चैनल ने सब्सक्राइब करें दो मनीचे ननकड़ा वीडियो साथे जैसुद स्टेव हों स्टेव सेफ जैहिन जैबारा जैगर्वी गुजरात